तो यह मेहमत अलीजी हैं और काफी खराब कंडिशन में हास्पिटल ने बढ़ती हुए थे इनको एक्चुली हार्ट का इंफेक्शन हो गया था दिसंबर दोजातेई से उससे सफ़र कर रहे थे यहां पर जब आये थे तो हार्ट फेलियर में थे उसके साथ साथ इनका किटनी और लिवर सब खराब था क्रेटनी 5.5 था एस जी पीटी एस योटी साड़े 3-4 जार के रेंज में थे लेकिन घ्रेजली दीमें दीमें इनका ट्रीटमेंट करते गए काफी दिन तक यह हॉस्पिटल में रहे इनका ट्रीटमेंट किया गया सब कुछ ऑल्मोस्ट नियर नॉर्मल करके फिर इनका दोनों वाल चेंज किया गया और अब ये स्वस्थ हैं पंदा दिन बाद आए हैं दिखाने हम लोको हॉस्पिटल में अच्छे से काम कर रहे हैं क्यों है मैं सब जी ठाक है जी सर खाना वना खा रहे हैं ठीक से चलने फिरने में कोई दिखर पर और ये वेट गिन करेंगे मेरा नाम रहमत अली है मैं मुंबई में बीमार हो गया उसके बाद होस्पिटल गया तो हमें पता चला कि हमारा हाड का प्रोब्लम है जो दो वाल खराब हो चुके हैं तो मैं अपने गाउं यूपी उतर परदेश चला आया वहां से आने के बाद मैं लॉरी में गया लॉडारी में दौक लिए वहां से नहीं ठीक हुआ किसे ने हमें सब्ला तिया कि आप चर्ख कोष्पिटल चले जाओ भघड़ी हैं हुआ इहां यहां आने के बाद हमें फं़र्ची वास्तजी मिले उन्होंने में सब्ला दिया हें कि आपको करना परмо ह मैं यहां आया हूँ दिखाने के लिए अभी मैं एक दम पर्फेक्ट हूँ ठीक हूँ अच्छे चल रहा हूँ मुझे और कोई दिक्कत नहीं अभी यहां के इश्टा भी सब मेरे अच्छे से देखवाल किये और यहां का इश्टा भी बहुत ठीक है हम रहमत अली के भाई रम यूपी तो हमको एक आदमी ने डाक्टर पंकेच कुमार साहब का एड्रस बता है हम सर के पास आये सर ने अच्छा मोटिवेट किया मुझे बहुत अच्छा रिस्पोंस दिया हम नाउमीद हो चुके थे लेकिन डाक्टर साहब ने हमको हिम्मत दिया और बहुत मेहनत किये तीन महीने तक हम लोग दिखाते रहे गए और डाक्टर साहब की बहुत मेहनत और पूरे श्टाब ने हमको बहुत अच्छा रिस्पोंस दिया हम बहुत सुकर गुजार हैं डाक्टर साहब के और हमारा भाई सोस्त अप्रेशन हो गया और बहुत टीटाग है डाक्टर बहुत बहुत सुकरिया